नमस्कार दोस्तों, studyiq में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं Dr Mahipal Singh Rathore इस लेक्चर में cgl और अन्य एग्जाम्स जहां पर जीके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनके लिए कुछ expected multiple choice questions discuss करने वाला हूं। कुछ दिन पहले मैंने ऐसा ही एक लेक्चर अपलोड किया था और वहां पे बहुत ज़्यादा डिमांड आने के बाद स्टूडेंट्स ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करी कि एक और पार्ट लाया जाए, तो मैं ये पार्ट टू आपके लिए लेकर आ रहा हूँ। यहाँ पे जो क्वेश्चंस डिस्कस होंगे वो हैं साइंस एंड टेक से, ज्योग्राफी, हिस्ट्री और पॉलिटी से। हो सकता है आपको लगे कि कुछ क्वेश्चंस ज़्यादा टफ हैं cgl के लेवल से भी, तो ऐसा मैंने जानबूझकर रखा है ताकि आपकी प्रैक्टिस हो। मेरा लक्ष्य यहाँ पे है आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देना, ना कि आपको ईजी क्वेश्चंस सॉल्व करवाना और आपका टाइम वेस्ट करना। शुरू करने से पहले एक और इन्फॉर्मेशन आपको बता दूं कि studyiq ने अपने पेनड्राइव कोर्सेज SSC, bank और अन्य सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए लॉन्च कर दिए हैं और अब IAS exam, IAS, IPS, UPSC civil services के लिए भी हमारी पेनड्राइव और टैबलेट कोर्सेज उपलब्ध हैं। उसके साथ ही अब हमने यूपीएससी के लिए एक Test Series लॉन्च करी है जो एस्पिरेंट्स की डिमांड के बाद अब हिंदी में भी लॉन्च कर दी गई है। तो याद रखिए हमारी Test Series अब हिंदी में भी उपलब्ध है, जल्द शुरू होने वाली है। और उसके लिए अगर आप डिस्काउंट चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर विजिट कीजिए study I Q dot com, वहाँ पे आपको इसका एक डिस्काउंट कूपन भी दिख जाएगा। पहला सवाल है साइंस एंड टेक से। सितारे जो चमकते हैं, टिमटिमाते हुए तारे, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स, ये फिनोमिना क्यों होता है? क्यों हमें ऐसा प्रतीत होता है कि तारे जो हैं वो टिमटिमा रहे हैं? ऑप्शंस हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट, दूसरा है refraction of light, rarefaction of light या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो इसका कारण है एक ऑप्टिकल फिनोमेना जिसे हम कहते हैं रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। तो रिफ्रैक्शन के कारण ये लाइट हमें ऐसी नजर आती है। याद रखना कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो है वो ऑप्टिक फाइबर केबल में काम आता है, ओ एफ सी, उसका जो फिनोमेना है वो इस पर बेस्ड है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे। तो हमारा आंसर यहाँ क्या है? Refraction of light. देखिए रिफ्रैक्शन में क्या होता है, ये एक तारे की लाइट आ रही है, तारा तो सूरज की तरह है, जैसे हमारा जो सूरज है वो भी एक तारा है, उसकी लाइट तो कांस्टेंट है, लेकिन जो बहुत दूर से लाइट आ रही है वो एटमॉस्फेयर में क्या होता है कि उसका रिफ्रैक्शन होता है। अर्थ के एटमॉस्फेयर में अलग-अलग लेयर्स की डेंसिटी अलग है, सभी लेयर्स का घनत्व अलग होने के कारण लाइट अपना पाथ बदल लेती है, किरणें अपना पाथ बदलती हैं रिफ्रैक्शन में, क्योंकि जब एक डेंस एक डेंस मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है लाइट तो उसके एंगल में थोड़ा सा चेंज आता है। वही फिनोमिना है रिफ्रैक्शन। मैं आपको यहाँ उसकी पूरी डिटेल नहीं बता सकता क्योंकि हम सिर्फ एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं। आप याद रखिएगा रिफ्रैक्शन, और वो होता है एटमॉस्फेयर की अलग-अलग डेंसिटीज के कारण या फिर जो वार्म और कोल्ड एयर के पॉकेट्स हैं। तो इससे हमारी आंखों को यह आभास होता है कि तारे टिमटिमा रहे हैं। परम, सहस्र टी, आदित्य, अपोलो, ये सभी क्या हैं? क्या ये डीआरडीओ के नए वेपन सिस्टम है, हथियार बनाए जा रहे हैं इस नाम से डीआरडीओ के द्वारा? क्या ये भारत में डेवलप्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है, जैसे कि विंडोज एक ऑपरेटिंग सिस्टम है कंप्यूटर्स के लिए, क्या ये वैसे ही ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं? तीसरा ऑप्शन है इसरो द्वारा लॉन्च किए जाने वाले सोलर मिशन। सूरज को, सूरज के बारे में ज़्यादा जानकारी बटोरने के लिए इसरो कुछ मिशंस लॉन्च करने वाला है फ्यूचर में, क्या ये उनके नाम है? आदित्य, अपोलो।
और चौथा ऑप्शन है super computers made in India. तो हमारा आंसर है यहाँ पर सुपर कंप्यूटर्स। आपने ये नाम ज़रूर सुना होगा परम, दूसरे भली ना सुने हो, परम का नाम तो बहुत सालों से चल रहा है, लगभग 20-25 साल हो गए हैं इसका सुपर कंप्यूटर को बने हुए। भारत का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर था और अब ये भी अन्य इंपॉर्टेंट सुपर कंप्यूटर्स हैं जो भारत में डेवलप हुए हैं और दुनिया के टॉप 500 कंप्यूटर्स में इनका नाम आता है, इसीलिए मैंने यहाँ इन्हें डिस्कस किया है। तो परम किसने डेवलप किया था, याद रखना centre for development of advanced computing, जिसे सी डैक कहते हैं। हालांकि सी डैक दो तीन ऑर्गेनाइजेशन से मिलके 2003 या 4 में बनाया था, लेकिन ये वही ऑर्गेनाइजेशन है जिसने नाइन्टीज़ में ये सुपर कंप्यूटर बनाया था परम। इस वक्त जो सबसे बड़े सुपर कंप्यूटर्स हैं भारत में वो हैं सहस्र टी, ये Indian Institute of Science Bangalore में वहाँ पे बनाया गया है। फिर Indian Institute of Tropical Meteorology में आदित्य है। फिर T I F R Tata Institute of Fundamental Research में है क्रे एक्स सी थर्टी, और आई I T Delhi में है एच पी अपोलो। तो ये बस नाम याद रख लीजिएगा, इंस्टीट्यूट्स इतने ज़रूरी नहीं है, हो सके तो याद रख लीजिए। परम तो बहुत इंपॉर्टेंट है, परम को मत भूलना। अगला सवाल है, इनमें से कौन सा प्लैनेट, कौन सा ग्रह पृथ्वी से छोटा है? आपके ऑप्शन है नेपट्यून, यूरेनस, मार्स और वीनस। तो ये दोनों तो बड़े हैं, आपको पता ही होगा, नेपट्यून और यूरेनस। ऑप्शन कंफ्यूज करेंगे आपको मार्स और वीनस। तो देखिए वीनस भी छोटा है, ये भी आप तुक्का लगा सकते हैं, लेकिन मार्स के बारे में आप जानते हैं क्या? तो याद रखिएगा मार्स भी अर्थ से छोटा है। तो हमारा आंसर यहाँ क्या होगा, मार्स और वीनस। इन चार ऑप्शन में मार्स और वीनस दोनों अर्थ से, पृथ्वी से छोटे हैं। और एक बार ये वाला फोटो देख लीजिए, यहाँ पे सारे जो प्लैनेट्स हैं उन साइज के हिसाब से बनाए गए हैं। तो सबसे बड़ा है जुपिटर, उसके बाद आता है सैटर्न, फिर आएगा यूरेनस, फिर आएगा नेपट्यून। तो ये तो चारों सीक्वेंस में ही है, याद रखना आसान है। फिर पलट के आ जाइए आगे अर्थ पे, फिर पांचवें नंबर पे क्या आया, अर्थ। अर्थ के बाद आएगा वीनस और वीनस के बाद आएगा मार्स। तो मार्स काफ़ी छोटा है, अर्थ से लगभग आधी साइज़ का है। और लास्ट में आएगा छोटा सा मरकरी। प्लूटो अब एक प्लैनेट रहा ही नहीं है, तो उसे तो हम गिनेंगे नहीं। यहाँ पे देखिए अर्थ और मार्स की साइज़ दिखा रखी है, तो ये मार्स है, रेड प्लैनेट, ये है अर्थ। ये मत समझना कि हम मार्स पे कॉलोनी बसाने वाले हैं, इंसान को कुछ सालों में वहाँ भेजने वाले हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो धरती के बिल्कुल बराबर है साइज़ में। हाँ, वहाँ की कुछ क्लाइमेटिक कंडीशंस अर्थ से मिलती जुलती हैं और वहाँ पे पानी की खोज, ऐसा ऐसे हमें बहुत अच्छे सिग्नल मिले हैं कि वहाँ पे पानी मिल सकता है या फिर फ्रोज़न वाटर है, लेकिन साइज़ में मार्स अर्थ से बहुत छोटा है। अगला सवाल है बायोलॉजी से। सवाल है इनमें से कौन सा प्रोडक्ट एनएरोबिक रेस्पिरेशन से निकलता है? एनएरोबिक रेस्पिरेशन कब होगा? जब ऑक्सीजन वहां पे मौजूद नहीं है। ऐसे हालात में जब रेस्पिरेटरी प्रोसेस होता है तो उसे कहते हैं एनएरोबिक रेस्पिरेशन। तो एनएरोबिक रेस्पिरेशन में इथाइल अल्कोहल बिल्कुल निकलता है, लैक्टिक एसिड भी बन सकता है, एनर्जी तो मिलती ही है, रेस्पिरेटरी प्रोसेस है, एनर्जी बिल्कुल मिलेगी। हमारा आंसर है यहाँ ऑल ऑफ the above.
अब यहाँ पे देखिए, ये है इंसान में एरोबिक रेस्पिरेशन की केमिकल इक्वेशन, जो ऊपर वाली इक्वेशन है। तो ग्लूकोज और अगर ऑक्सीजन उपलब्ध है तो ग्लूकोज और ऑक्सीजन यहाँ पे होगा, रेस्पिरेटरी जो रिएक्शंस हैं उनसे फाइनल प्रोडक्ट बनेंगे कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि हम बाहर एक्सहेल कर देते हैं, फिर वाटर और 38 एटीपी, एटीपी एनर्जी के यूनिट्स हैं, तो एटीपी 38 हमें यहाँ मिलेंगे। लेकिन अगर आपके, आप जा रहे हैं जिम और जिम में आप बहुत ज़बरदस्त कसरत कर रहे हैं तो ऑक्सीजन की कमी आ जाएगी, इतनी जल्दी जल्दी रिएक्शंस होंगे कि ऑक्सीजन बहुत कम पड़ जाएगा। तो यहाँ पे ग्लूकोज ऑक्सीजन की उपलब्धता नहीं होने पर लैक्टिक एसिड बनाएगा और लैक्टिक एसिड के साथ साथ ही दो एटीपी बनेंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे रिएक्शन में कितने कम एटीपी मिले हैं, तो यहाँ पे एनर्जी बहुत कम मिलती है, कहाँ पे, एनारोबिक रेस्पिरेशन में। और लैक्टिक एसिड इंसान में बनता है और कई सारे अन्य जीवों में, ऑर्गेनिजम्स में इथाइल अल्कोहल भी मिलता है। तो इथाइल अल्कोहल, लैक्टिक एसिड कुछ भी प्रोडक्ट हो सकता है, इंसान में लैक्टिक एसिड होता है। अब आएंगे हिस्ट्री पे। हिस्ट्री में भारत के स्वतंत्रता से कुछ महीनों पहले या एक साल पहले रेड फोर्ट में ट्रायल्स चले थे। लाल किला, दिल्ली का जो लाल किला है, वहाँ पे एक कोर्ट केस चला था। तो ये कोर्ट केस किस लिए चलाया गया था? क्या ये द्वितीय विश्व युद्ध में आर्मी छोड़कर जाने वाले सैनिकों पर था, या फिर ये भारत छोड़ो आंदोलन में जो आंदोलनकारी थे उन पर मुकदमा चलाया गया था, या फिर ये royal Indian navy Ryn mutiny 1946 में एक रिन म्यूटिनी हुई थी, जिन नेवी के लोगों ने बगावत करी थी, ऑफिसर्स ने, सोल्जर्स ने, क्या उनके लिए ये ट्रायल था? या चौथा ऑप्शन है Indian National Army, Subhash Chandra Bose की जो आईएनए थी उसके ऑफिसर्स के लिए ये ट्रायल था। आंसर है आईएनए। रेड फोर्ट ट्रायल चलाए गए थे 1946 में आईएनए के ऑफिसर्स के लिए, जो सीनियर ऑफिसर्स थे उनके लिए। अन्य कई जगह मुकदमे चले थे, लेकिन जो रेड फोर्ट के ट्रायल थे वो तीन सबसे सीनियर ऑफिसर्स के लिए चलाए गए थे। और रॉयल इंडियन नेवी म्यूटिनी है ना, इन ट्रायल्स के बाद ही हुई थी। जब ऑफिसर्स को प्रोसिक्यूट किया जा रहा था तो नेवी के जो लोग हैं मुंबई में, वहाँ पे रिन म्यूटिनी की शुरुआत हुई थी, तो उसका एक बहुत बड़ा कारण ये आईएनए के ट्रायल्स थे। अभी अभी इस पर एक मूवी बनकर आई है, राज्यसभा टीवी ने एक मूवी बनाई है राग देश, तो इसका ट्रेलर आपने ज़रूर देखा होगा। तिग्मांशु धूलिया की ये मूवी है जिसमें ये तीन सीनियर ऑफिसर्स थे आईएनए के, उनके ट्रायल के बारे में ये मूवी बताती है। तीन मूर्ति स्मारक नई दिल्ली में स्थित है, वो किसकी याद में बनाया गया है? कौन से शहीद हैं, कौन से युद्ध के वो शहीद हैं जिनकी याद में तीन मूर्ति बनाया गया? तीन मूर्ति मेमोरियल अब तीन मूर्ति भवन के अंदर आता है और ये तीन मूर्ति भवन जवाहरलाल नेहरू का रेजिडेंस था, देश के पहले प्रधानमंत्री। उनकी मृत्यु के बाद में अब वहाँ पर एक म्यूजियम और एक सोसाइटी बना दी गई है, तो वहाँ पे अब लेक्चर्स होते हैं, म्यूजियम है, उनकी लाइफ से जुड़ी हुई चीज़ें वहाँ रखी गई हैं। तो अब ये पूरा तीन मूर्ति कॉम्प्लेक्स एक म्यूजियम बनाया जा चुका है। और अब हमारे प्रधानमंत्री कहाँ रहते हैं? रेस कोर्स रोड पर। पहले तीन मूर्ति भवन हुआ करता था प्रधानमंत्री का निवास। तो हमारे सवाल पे वापस आते हैं, तीन मूर्ति मेमोरियल कौन से शहीदों के लिए बनाया है? प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, भारत पाकिस्तान की लड़ाई 1971 की, या फिर बासठ का भारत चीन युद्ध? आंसर है वर्ल्ड वॉर वन। प्रथम विश्व युद्ध में जो भारत के प्रिंसली स्टेट्स हैं, तीन प्रिंसली स्टेट्स थे, जोधपुर, हैदराबाद और मैसूर।
इनके जो लांसर्स थे, लांसर्स यानी जो भाला लेकर चलते हैं, देखिए ये लांस है, तो लांसर्स जो डिवीजन थी इनकी, उन तीनों के जो जाबाज सिपाही थे उन्होंने मिडिल ईस्ट में हिस्सा लिया था प्रथम विश्व युद्ध में। तो इसराइल, पैलेस्टाइन, इन सभी एरियाज में लड़ाई लड़ते हुए ऑटोमन एम्पायर के खिलाफ इन्होंने लड़ाई लड़ी थी और बहुत बहुत अच्छे से ब्रेवरी दिखाते हुए इस पूरे एरिया को ऑटोमन एम्पायर से आज़ाद करवाया। तो इनकी याद में बनाया गया है तीन मूर्ति मेमोरियल। तीन मूर्ति के बारे में यहाँ मैं चर्चा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि कुछ ही महीने पहले भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी इसराइल यात्रा पे गए थे। वहाँ पे उन्होंने इसे याद किया था कि हमारे वहाँ भी तीन मूर्ति स्मारक बना हुआ है और जो गाज़ा के शहर हैं या फिर इसराइल के कुछ शहर हैं जैसे हाइफा, उन्हें आज़ाद करवाया गया था ऑटोमन रूल से भारतीय सैनिकों द्वारा। और वो भारतीय सैनिक किसकी तरफ से लड़ रहे थे? इंग्लैंड की तरफ से, ग्रेट ब्रिटेन की तरफ से। पुरंदर की संधि 1665 में किन दो लोगों के बीच में साइन करी गई थी? ये समझौता किन के बीच में हुआ था? क्या अकबर और शिवाजी के बीच में हुआ था? ये ऑप्शन तो पूरी तरह गलत है क्योंकि अकबर और शिवाजी एक समय पे जिंदा ही नहीं थे, दोनों अलग-अलग समय काल में मौजूद थे। अकबर और महाराणा प्रताप, जी नहीं, गलत आंसर। जहांगीर और रानी दुर्गावती, फिर से जहांगीर और दुर्गावती एक समय काल में नहीं थे, दुर्गावती भी अकबर के समय में जीवित थी। हमारा आंसर यहाँ रहेगा जय सिंह फर्स्ट और शिवाजी। तो राजा जय सिंह, आमेर के राजा जय सिंह थे, इन्हें भेजा गया था मुगल बादशाह के द्वारा, औरंगजेब के द्वारा। ये मुगल आर्मी को लीड कर रहे थे और पुरंदर के किले पे हमला किया था। शिवाजी को मजबूर किया गया यहाँ पे एक ट्रीटी साइन करने के लिए। तो ट्रीटी ऑफ पुरंदर 1665 में जय सिंह और शिवाजी के बीच, या फिर मुगल एम्पायर और शिवाजी भी आप कह सकते हैं इनडायरेक्टली। अगला सवाल है पॉलिटी से। भारत की जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं जिन्हें हमारा संविधान रिकग्निशन देता है, वो कौन से शेड्यूल में लिस्ट करी गई हैं? कौन सा शेड्यूल है जो भारत की ऑफिशियल भाषाओं को मान्यता देता है? ऑप्शन है आठवां शेड्यूल, सातवां, छठा या पांचवा शेड्यूल। हमारा आंसर क्या है? एट्थ शेड्यूल। ये थोड़ा सा सिंपल क्वेश्चन है। एट्थ शेड्यूल में भाषाएं दी गई हैं, लेकिन एक टफ सवाल आपको आंसर करना है कमेंट्स में कि वो कौन से आर्टिकल्स हैं वो बताइए जो ऑफिशियल भाषा के बारे में बात करते हैं, कि स्टेट की कौन सी ऑफिशियल लैंग्वेजेस होंगी, उनके बारे में कौन से आर्टिकल्स डिस्क्राइब करते हैं, मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में। देखते हैं आपकी पॉलिटी की तैयारी कैसी है। ये एट्थ शेड्यूल की लिस्ट है। तो इस वक्त 22 भाषाएं हैं। ओरिजिनली जब संविधान आया था तब 14 भाषाएं थी, धीरे-धीरे इसमें एडिशन किए गए हैं और इस वक्त 22 भाषाएं कुल मिला के संविधान में उन्हें रिकग्निशन मिला हुआ है। ये उनकी लिस्ट है। लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधान परिषद में जो सदस्य चुने जाते हैं उनमें एक अधिकार चुनने का दिया जाता है राज्य के ग्रेजुएट्स को। तो जो कॉलेज पास ग्रेजुएट हैं, 3 साल से उस राज्य में रह रहे हैं, उन्हें जो मेंबर चुनने का अधिकार है वो कितने हो सकते हैं? मैक्सिमम कितने मेंबर्स हैं जो ग्रेजुएट द्वारा चुने जाते हैं? 1/3, 1/6, 1/4 या 1/12? आंसर है इसका 1/12। ये डायरेक्ट क्वेश्चन है पॉलिटी का और थोड़ा सा घुमा के पूछा गया है, लेकिन आपको ये सारे लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो पार्ट है ना, कौन कितने चूज करता है, ये अच्छे से याद होने चाहिए। इन पे क्वेश्चन बनने की संभावना बहुत होती है। यहाँ पे देखिए लेजिस्लेटिव काउंसिल विधान परिषद में एक तिहाई मेंबर तो आते हैं लोकल बॉडीज से चुनकर, उनके जो मेंबर्स हैं लोकल बॉडीज जैसे पंचायत, जिला परिषद, इन सभी के मेंबर्स चुनते हैं। फिर एक तिहाई मेंबर्स लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा के मेंबर्स चुनते हैं, इलेक्ट करते हैं। वन ट्वेल्थ ग्रेजुएट्स चुनकर भेजते हैं और वन ट्वेल्थ बाकी के टीचर्स इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, और वन सिक्स्थ नॉमिनेट किए जाते हैं। तो ये तो सभी हैं इलेक्टेड मेंबर्स और वन सिक्स्थ नॉमिनेट किए जाते हैं किसके द्वारा? गवर्नर, राज्यपाल द्वारा सीधे सीधे नॉमिनेशन किया जाता है इनका। पिछले एमसीक्यू क्वेश्चंस वाले लेक्चर में मैंने ये क्वेश्चन डाला था कि कौन से स्टेट्स में लेजिस्लेटिव काउंसिल है, तो वहाँ पे आपको याद हो ही गया होगा सात स्टेट में है, कौन कौन से हैं वो भी अच्छे से मालूम होना चाहिए। अगला सवाल है ज्योग्राफी से, एट डिग्री चैनल किन दो द्वीप समूह को अलग करता है? अंडमान और निकोबार, या फिर दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान, मिनिकॉय, मालदीव्स, कावाराती, मिनिकॉय। पहली बात आपको इन सभी की लोकेशन मालूम होनी चाहिए। आपको यही नहीं पता मिनिकॉय कहाँ है, मालदीव्स कहाँ है, कावाराती क्या है, तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते। अगर नहीं पता तो अंडमान निकोबार का मैप अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, लक्षद्वीप का भी दिखाऊंगा, देख लीजिएगा। फिलहाल हमारा आंसर यहाँ पे है मिनिकॉय और मालदीव्स के बीच में ये एट डिग्री चैनल है, ठीक है, मिनिकॉय और मालदीव्स। तो इन सभी को सेपरेट करने वाली कुछ वाटर बॉडीज हैं। अंडमान और निकोबार को अलग करता है टेन डिग्री चैनल। टेन डिग्री क्या है? लैटिट्यूड है, इसीलिए इसे कहते हैं टेन डिग्री। टेम्परेचर नहीं है पानी का कि दस डिग्री गर्म है पानी, जी नहीं, टेन डिग्री लैटिट्यूड है तो टेन डिग्री चैनल। साउथ और लिटिल अंडमान के बीच में है डंकन पैसेज, मिनिकॉय और मालदीव्स के बीच में है एट डिग्री, और कावाराती जो कि लक्षद्वीप का कैपिटल है और मिनिकॉय जो लक्षद्वीप का सबसे दक्षिण में स्थित द्वीप है उसके बीच में है नाइन डिग्री चैनल। यहाँ देखिए ये है मिनिकॉय। अब मिनिकॉय के दक्षिण में यहाँ पे है कहीं पे मालदीव्स, इस मैप में आपको नहीं दिख रहा है मालदीव्स, लेकिन मिनिकॉय और मालदीव्स के बीच में यहाँ पे है एट डिग्री चैनल, यहाँ पे है कावाराती और ये है मिनिकॉय, इनके बीच में है नाइन डिग्री चैनल। ये अंडमान और निकोबार के बीच में आएगा टेन डिग्री चैनल, और लिटिल अंडमान, ये है लिटिल अंडमान और ये है साउथ अंडमान, यहाँ पे बीच में आएगा डंकन पैसेज। तो ये इनकी अप्रॉक्सीमेट लोकेशंस हैं, Duncan passage ten degree channel, eight degree और नाइन डिग्री चैनल। अगला सवाल है ब्रह्मपुत्र और तीस्ता नदियों पे। तो ये दोनों नदियां मिलकर कौन सी नदी बनाते हैं? पद्मा, जमुना, मेघना या गंगा? हमारा आंसर है यहां पर जमुना। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग पार्ट है, कई स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज होते हैं, मैंने देखा है कि जमुना यमुना से मिलता जुलता नाम है और पद्मा किसके कॉन्फ्लुएंस से बनती है, मेघना कहाँ से बनती है। मैं आपको थोड़ा सा मैप में बता देता हूँ। ये है बांग्लादेश का मैप। अब यहाँ से आ रही है गंगा नदी, फरक्का पे हुगली अलग हो जाती है, उसके बाद ये बांग्लादेश में एंटर होकर इसे ये कहलाती है पद्मा, इसका नाम बदल जाता है गंगा का और ये कहलाती है पद्मा। यहाँ से आ रही है सिक्किम से तीस्ता नदी, यहाँ से आ रही है आसाम से ब्रह्मपुत्र, दोनों मिलकर जैसे ही बांग्लादेश में एंटर होती है ये कहलाती है जमुना, तो ये इसका नाम है जमुना।
और यहाँ पे से आ रही है बराक और सूरमा नदी जो बांग्लादेश में आकर यहाँ पे हो जाती है मेघना। तो जमुना मिल जाती है पद्मा में और यहाँ पे फाइनली ये सब मेघना में आके मिल जाती है। तो ये तीन नदियाँ हैं, पद्मा, जमुना और मेघना। तो याद रखिएगा कौन सी नदी किसमें जाकर मिल रही है। भारत का कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व है जो एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है? याद रखना यूनेस्को में दो तरह की साइट्स होती हैं, कल्चरल, नेचुरल और एक और मिक्स, तीन तरह की होती हैं। तो कल्चरल साइट तो है जैसे मॉन्यूमेंट, जैसे कि ताजमहल, लाल किला, ये सभी कल्चरल मॉन्यूमेंट हैं, तो ये कल्चरल साइट्स हैं। जो नेचुरल साइट हैं वो natural heritage, UNESCO world heritage की नेचुरल साइट्स होती हैं। अब उनमें से भी कुछ लोकेशंस भारत की बायोस्फीयर रिजर्व भी हैं, आपको कॉमन बताने हैं। तो क्या मानस नेशनल पार्क या मानस बायोस्फीयर रिजर्व है? जी हाँ, ये एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व भी है, कंचनजंगा भी है। आंसर है ऑल ऑफ द अबाउ। ये तीनों ऐसे बायोस्फीयर रिजर्व हैं जो एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की का दर्जा भी इन्हें मिला हुआ है। आपके लिए एक सवाल है, एक होमवर्क है, कमेंट्स में भली मत लिखना, अगर आता है तो लिख दीजिए। भारत में कितने बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं बताइए, टोटल कितने बायोस्फीयर रिजर्व्स रिकग्नाइज्ड हैं और कितनी नेचुरल साइट्स हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की भारत में। ये अगर आपने मेरा पिछला पार्ट देखा है इसी सीरीज का तो ये आंसर आपको आ जाएगा कितनी नेचुरल साइट्स हैं यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज में भारत में। Alright, moving on, Kaladan multi modal transit transport project जो काफ़ी न्यूज़ में रहता है, कई सालों से, तीन चार साल से न्यूज़ में रह रहा है लगातार, इसके तहत किन दो जगहों को कनेक्ट किया जाएगा, जोड़ा जाएगा? कोलकाता से Agartala by road, north east, Bharat के नॉर्थ ईस्ट हिस्से से थाईलैंड को, या भारत से चाइना को, या फिर कोलकाता से मिजोरम को। आंसर है कोलकाता से मिजोरम। देखिए कोलकाता से अगरतला तो एक बस सर्विस शुरू करी गई है, नॉर्थ ईस्ट से थाईलैंड यानी भारत से थाईलैंड के लिए एक हाईवे प्रपोज्ड है, इंडिया से चाइना के लिए भी हम बी सी I am बना रहे हैं, प्रोजेक्ट चल रहा है, लेकिन ये जो कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है ये कोलकाता से मिजोरम को कनेक्ट करेगा। मैप में देख लीजिए कालादान प्रोजेक्ट को, ये है कोलकाता, ये है मिजोरम। अभी कोलकाता से मिजोरम कोई भी हमें कार्गो पहुंचाना होता है तो हम पूरे बंगाल को क्रॉस करते हैं, सिलीगुड़ी कॉरिडोर आसाम होते हुए नॉर्थ ईस्ट में मिजोरम पहुंचते हैं। लगभग 1600-1700 किलोमीटर की जर्नी है और रोड नेटवर्क हमारा इतना अच्छा नहीं है वहाँ पे, तो बहुत प्रॉब्लम आती है खास करके बारिश के महीनों में। लेकिन अब अगर कोई भी हैवी कार्गो पहुंचाना है तो ये नया प्रोजेक्ट है जो कोलकाता से बाय सी रूट जाएगा साढ़े पाँच सौ किलोमीटर सितवे। सितवे म्यांमार का एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट सिटी है सितवे, और यहाँ से कालादान नदी एक नदी है उसमें ये रिवरवे बनाया गया है जो पालेतवा तक जाएगा। यहाँ से फिर रोड बनेगी और रोड कनेक्ट करेगी भारत में मिजोरम में आइजॉल को, और आगे मणिपुर से भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये कालादान प्रोजेक्ट है, अभी इस पर काम जारी है, चल रहा है।
अगला सवाल है नाफ रिवर। नाफ रिवर किन दो देशों के बीच की बाउंड्री बनाती है? बांग्लादेश और म्यांमार, म्यांमार थाईलैंड, म्यांमार और चाइना या इंडिया और भूटान? आंसर है इसका बांग्लादेश और म्यांमार। इन दो देशों के बीच में नाफ रिवर बनाती है। ये ऐसा सवाल है कि अगर आपको पता है तो पता है, नहीं पता तो आप इसमें कुछ नहीं कर सकते। इस तरह का कोई सवाल आता है तो प्लीज़ तुक्का मत लगाइएगा, नेगेटिव मार्किंग होती है, आपको नुकसान होगा। ये देखिए, ये है बांग्लादेश का सबसे दक्षिणी छोर, तो ये कॉक्स बाजार का जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे ये नदी है, नाफ रिवर एक नदी है जो म्यांमार को इससे बांग्लादेश से अलग करती है। ये न्यूज़ में बना रहता है इसलिए मैंने क्वेश्चन डाला है, क्योंकि जो रखाइन स्टेट है, है ना, ये बर्मा का रखाइन स्टेट है और यहाँ पे एक रिलीजियस माइनॉरिटी है, वहाँ पे जो रोहिंग्या मुस्लिम्स हैं वो इस नदी को क्रॉस करके बांग्लादेश में आने की लगातार कोशिश करते रहते हैं, तो इसीलिए ये नदी बार बार न्यूज़ में बनी रहती है। तो रोहिंग्या कहाँ पे हैं? रखाइन स्टेट में। बर्मा कहता है, म्यांमार कहता है कि ये सभी तो बांग्लादेशी हैं और उन्हें वहाँ से धकेलने की कोशिश भी करता है कई बार, उन्हें सिटीजनशिप नहीं मिली हुई है रोहिंग्यास को, तो ये रोहिंग्या इशू के कारण न्यूज़ में बना रहता है नाफ रिवर। अगला सवाल है जगन्नाथ मंदिर, पुरी में स्थित जगन्नाथ मंदिर किस किन राजाओं के या किस डायनेस्टी के समय में बना था? हमारे यहाँ ऑप्शंस हैं ईस्टर्न गंगा, चोल, चालुक्य या राष्ट्रकूट। आंसर है ईस्टर्न गंगा। ईस्टर्न गंगा जो वंश है ये उड़ीसा पे राज करता था। आज का जो उड़ीसा स्टेट है उस वक्त ये क्या कहलाता था? कलिंग। पहले ये कलिंग कहलाता था। तो ये मध्यकालीन भारत की एक डायनेस्टी है जो ग्यारहवें से पंद्रहवीं शताब्दी तक इसने कलिंग पे राज किया और इनके समय में कई मंदिर बनवाए गए, जिनमें सबसे प्रमुख कौन सा है? ये वाला जगन्नाथ पुरी का मंदिर। तो इनका राज मेनली उड़ीसा और वेस्ट बंगाल के कुछ हिस्से, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ पे था। 1799 में श्रीरंगपट्टनम की लड़ाई किन के बीच में लड़ी गई? हैदर अली और मराठा, मराठा और अंग्रेज, अंग्रेज और टीपू सुल्तान या निज़ाम और मराठा। ये निज़ाम कौन सा है? हैदराबाद का निज़ाम है। तो हैदर अली तो इस वक्त तक मर चुके थे। 1782 में हैदर अली की मृत्यु हो जाती है जब सेकंड एंग्लो मराठा वॉर चल रहा था। अब श्रीरंगपट्टनम की लड़ाई हुई होगी टीपू सुल्तान और अंग्रेज़ों के बीच में। तो ये दो बार हुई थी, सत्रह सौ बानवे में भी यहाँ पे एक लड़ाई हुई थी, उसे भी बैटल ऑफ श्रीरंगपट्टनम कहते हैं, और वापस निन्यानवे में भी यहाँ पे श्रीरंगपट्टनम में लड़ाई हुई थी। तो ये अंग्रेज़ और टीपू सुल्तान के बीच में हुई दोनों बार, और दोनों में टीपू सुल्तान की हार हुई और निन्यानवे में तो टीपू सुल्तान की मौत हो जाती है लड़ते लड़ते। अगला सवाल है बृहदीश्वरार मंदिर थंजावुर में स्थित है, तमिलनाडु में, ये किसने बनवाया था? हमारे पास कुछ राजाओं के नाम है ऑप्शंस में। पहला है नरसिम्हवर्मन, ये नहीं है, राजराजा चोल, राजेंद्र चोल, नरसिम्हवर्मन सेकंड। तो देखिए ये एक चोल राजा ने ही बनवाया था। आंसर है इसका राजराजा चोल। राजराजा चोल ने सन 1010 में इस मंदिर को बनवाकर तैयार किया था। 1000 साल पुराना ये मंदिर है बृहदीश्वरार मंदिर। ये भारत के सबसे बड़े मंदिरों में से एक और दक्षिण जो स्टाइल है, द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, उसके सबसे अद्भुत नमूनों में से एक है बृहदेश्वरा मंदिर।
अगला सवाल है प्रो टेम स्पीकर के बारे में। जब भी कोई लोकसभा चुनी जाती है, यानी जनरल इलेक्शंस होते हैं देश में, तो उसके तुरंत बाद एक प्रो टेम स्पीकर नियुक्त किया जाता है। प्रो टेम स्पीकर। अब प्रो टेम स्पीकर के बारे में आपको बताना है कि क्या इसे जो पिछली लोकसभा का स्पीकर है वो नियुक्त करेगा या इसे राष्ट्रपति अपॉइंट करेंगे, डायरेक्टली नॉमिनेट कर देंगे। तीसरा ऑप्शन है जो नई लोकसभा के मेंबर्स चुनकर आए हैं वो ही प्रो टेम स्पीकर को चुनते हैं, या फिर चौथा ऑप्शन है जो लोकसभा का सीनियर मोस्ट मेंबर है उसे राष्ट्रपति द्वारा प्रो टेम स्पीकर अपॉइंट किया जाता है। आंसर है चौथा ऑप्शन। तो इसका अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति द्वारा होता है, लेकिन कंडीशन क्या है, सीनियर मोस्ट मेंबर। अब ये कहीं लिखा नहीं गया है, पर जनरली जो सीनियर मोस्ट मेंबर है लोकसभा का उसे ही प्रोटेम स्पीकर चुना जाता है, ये एक परंपरा रही है। तो अभी जो सोलहवीं लोकसभा है 2014 में जो चुनकर आई थी, उसमें प्रोटेम स्पीकर किसे बनाया गया, कमलनाथ को, क्योंकि कमलनाथ सबसे वरिष्ठ लोकसभा सांसद थे उस वक्त और अभी भी हैं। तो लोग प्रोटेम स्पीकर की ड्यूटीज़ देख लीजिए। पहला उनका काम क्या होता है, प्रोटेम स्पीकर हाउस के जो नए मेंबर्स हैं उन्हें शपथ दिलाएगा और शुरू शुरू में उनकी जो प्रोसीडिंग्स है, शुरुआत की प्रोसीडिंग्स, वो प्रोटेम स्पीकर के तहत होगी। फिर जब तक स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर का चुनाव नहीं हो जाता तब तक स्पीकर की सारी जिम्मेदारी प्रोटेम स्पीकर की होगी। भारत का लास्ट गवर्नर जनरल कौन था? Lord Wavell, Lord Mountbatten, C Rajagopalachari या राजाजी, और चौथा ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद। अब ये थोड़ा सा ट्रिक क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। वेवल और माउंटबैटन गवर्नर जनरल नहीं थे, ये तो थे वाइसरॉय। गवर्नर जनरल की उपाधि को चेंज करके अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के बाद क्या कर दिया गया था, वाइसरॉय बना दिया गया था। जब डायरेक्ट ब्रिटिश रूल भारत पे हो गया तो उसके बाद से वाइसरॉय टाइटल चल रहा था। तो वेवल और माउंटबैटन तो थे वाइसरॉय, लेकिन जैसे ही भारत आज़ाद हुआ तो अब भारत में वाइसरॉय तो नहीं है, लेकिन वो जो टाइटल है ना वो चेंज करके क्या कर दिया गया, फिर से गवर्नर जनरल। तो अब गवर्नर जनरल कौन बना, लॉर्ड माउंटबैटन। लेकिन कुछ ही महीनों बाद माउंटबैटन वापस अपने देश चला गया। फिर ये जिम्मेदारी किसने संभाली, सी राजगोपालाचारी ने। तो हमारा आंसर है इस क्वेश्चन का सी राजगोपालाचारी। ये अकेले भारतीय थे जो गवर्नर जनरल नियुक्त हुए, गवर्नर जनरल के पद पर रहे, और ये आखिरी व्यक्ति थे जो गवर्नर जनरल बने। 1950 में भारत ने हमारा, अब, अ, 1950 में हम एक रिपब्लिक बन गए, यानी भारत में अब एक राष्ट्रपति नियुक्त किया गया और वो राष्ट्रपति थे हमारे राजेंद्र प्रसाद। तो ये गवर्नर जनरल की पोस्ट खत्म कर दी गई। तो आज़ादी 15 अगस्त 1947 के बाद गवर्नर जनरल कुछ महीनों के लिए कौन था, माउंटबैटन। और 21 जून 1948, लगभग 10 महीने माउंटबैटन वाइस गवर्नर जनरल रहा और उसके बाद ये वापस चला गया। उसके बाद ये जिम्मेदारी किसने संभाली, राजगोपालाचारी ने, राजा जी ने। और ये 1950 तक, 26 जनवरी 1950 तक गवर्नर जनरल बने रहे। फिर राजेंद्र बाबू राष्ट्रपति चुने जाते हैं।
भारत की पहली टॉकिंग फिल्म कौन सी थी जिसमें आवाज़ थी, संवाद थे? पहले फिल्में साइलेंट हुआ करती थी, उनमें कोई भी साउंड नहीं होता था, केवल पिक्चर दिखती थी और कोई आवाज़ या किसी तरह का म्यूज़िक नहीं होता था। तो भारत में पहली फिल्म थी आलम आरा, पहली टॉकिंग फिल्म थी आलम आरा। और भारत की पहली फिल्म कौन सी थी? Silent film, Raja Harishchandra. Okay, तो राजा हरिश्चंद्र पहली फिल्म थी और आलम आरा पहली टॉकिंग फिल्म थी। ये 1931 में आई थी आलम आरा, उसका पोस्टर है। ये फिल्म हमें अवेलेबल नहीं है, ये कहीं खो गई, इसका प्रिंट अभी हमारे पास नहीं है। रामकृष्ण मिशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस हैं पुणे, महाराष्ट्र, अड्यार, चेन्नई, बेलूर, कोलकाता या बनारस, वाराणसी। आंसर है बेलूर। बेलूर मठ, वहाँ पर एक मठ है बेलूर में, उसे कहते हैं बेलूर मठ। ये रामकृष्ण मिशन का हेडक्वार्टर्स है। ये कोलकाता में स्थित है। हावड़ा जो एरिया है कोलकाता का, उसी में बेलूर नाम की जगह है, वहाँ पर ये स्थित है रामकृष्ण मिशन का हेडक्वार्टर बेलूर मठ। अगला सवाल बायोलॉजी से है। पर्नीशियस अनीमिया किसकी डेफिशिएंसी के कारण होता है? कौन सा विटामिन अगर आप नहीं खाएंगे, अपने भोजन में नहीं रखेंगे तो आपको पर्नीशियस अनीमिया हो जाएगा? ऑप्शंस हैं राइबोफ्लेविन, नायासिन, विटामिन ई या साइनोकोबालामिन। ये राइबोफ्लेविन, नायासिन जैसे जो इनके केमिकल नेम है ना विटामिन्स के, ये याद रखिएगा, मैंने जानबूझकर ऑप्शंस ऐसे डाले हैं बजाय B one, B two, B three के। तो राइबोफ्लेविन क्या होता है? बी टू, नायासिन क्या होता है? बी थ्री, साइनोकोबालामिन क्या होता है? बी ट्वेल्व। हमारा आंसर है साइनोकोबालामिन बी ट्वेल्व। इसकी डेफिशिएंसी से होता है पर्नीशियस अनीमिया, खून में रेड ब्लड सेल्स की कमी हो जाती है जब बी ट्वेल्व विटामिन नहीं, अगर आपके भोजन में नहीं है तो। बी टू राइबोफ्लेविन और नायासिन है। ये लिस्ट देख लीजिए एक बार, इसमें जो डिजीजेज हैं डेफिशिएंसी वो लिखी गई हैं। तो बी टू और बी थ्री, बी थ्री से होती है पेलाग्रा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना, स्टार मार्क कर लीजिएगा। और बी ट्वेल्व से मेगालोब्लास्टिक अनीमिया या फिर पर्नीशियस अनीमिया ये होता है। और सी से स्कर्वी, ये तो आपको मालूम ही होगा। डी से रिकेट्स, ऑस्टियोमलेशिया। फरवरी 2017 में इसरो ने अपने एक ही लॉन्च व्हीकल से 104 सैटेलाइट लॉन्च किए थे, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया था इसरो ने। तो इस लॉन्च में किस लॉन्च व्हीकल का इस्तेमाल किया गया? क्या ये G S L V D five था, P S L V C thirty seven, G S L V mark three या जी सैट नाइनटीन? देखिए जी सैट तो कोई लॉन्च व्हीकल है ही नहीं, ये तो एक सैटेलाइट का नाम है। हमारा आंसर है यहाँ पे P S L V C thirty seven. काफ़ी न्यूज़ में रहा, काफ़ी चर्चा में रहा फरवरी मार्च में 2017 के। इसके आंसर, इसके क्वेश्चन में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं। भारत में कितने उपराष्ट्रपति ऐसे रहे हैं जिन्होंने दो बार पद संभाला, यानी दो टर्म पूरे किए? क्या ऐसा केवल एक उपराष्ट्रपति ने किया है, दो, तीन या चार? आंसर है दो उपराष्ट्रपति। कौन कौन से हैं? देखिए ये भारत के उपराष्ट्रपति की लिस्ट है।
सर्वपल्ली, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने दो टर्म पूरे किए थे और उसके बाद में मोहम्मद हामिद अंसारी ने भी दो टर्म पूरे किए हैं। अब भारत के नए उपराष्ट्रपति कौन है मुझे कमेंट्स में बताइए। अभी अभी चुनाव हुए हैं तो अब मोहम्मद हामिद अंसारी का टर्म तो खत्म हो चुका है, लेकिन इन्होंने दो टर्म लगातार पूरे किए, तो ये केवल दूसरे ऐसे उपराष्ट्रपति थे जिन्होंने दो टर्म पूरे किए हैं, राधाकृष्णन और हामिद अंसारी। भारत की आर्मी ने उन्नीस सौ चौरासी में सियाचिन ग्लेशियर पे कब्जा जमाने के लिए एक ऑपरेशन लॉन्च किया था, आपको उसका नाम बताना है। क्या ये ऑपरेशन विजय था, क्या ये ऑपरेशन ब्रास टैक्स था, या ऑपरेशन खुकरी या मेघदूत? आंसर है ऑपरेशन मेघदूत। ऑपरेशन विजय तो कारगिल वाला था, जो कारगिल ऑपरेशंस थे, लड़ाई थी कारगिल की, वहाँ पे हमारा ऑपरेशन विजय था। और ऑपरेशन मेघदूत था 84 में, जो सियाचिन की ऊंचाइयाँ हैं, दुनिया का सबसे हाईएस्ट बैटल फील्ड है सियाचिन, वहाँ पे एक ग्लेशियर है, उस ग्लेशियर पे कब्जा जमाने के लिए भारत और पाकिस्तान के बीच में होड़ लगी हुई थी। भारत यहाँ पे सक्सेसफुल रहा, ज़्यादा डोमिनेटिंग पोजीशंस इस वक्त भारत की आर्मी के पास हैं। ऑपरेशन मेघदूत। इंडियन ओशन में एक ब्रिटिश इंडियन ओशन टेरिटरी नाम का इलाका है, आपको बताना है कि ये किस आइलैंड पर स्थित है। सेशेल्स में, चागोस आर्किपेलाजो, मालदीव्स, मॉरिशस या टुवालू। सबसे पहले टुवालू को ऑप्शन से हटा दीजिए, ये इंडियन ओशन में है ही नहीं, ये तो पैसिफिक ओशन का आइलैंड है। मॉरिशस, मालदीव्स नहीं है, हमारा आंसर है चागोस आर्किपेलाजो। ये चागोस आर्किपेलाजो एक आइलैंड ग्रुप है जिसपे यूके ने कब्जा जमा रखा है, इन्होंने अपना कब्जा बहुत सालों से कर रखा है, कभी नहीं छोड़ा। और अब इन्होंने क्या किया, अमेरिका को इसे लीज पे दे दिया है। तो ब्रिटिश, ब्रिटेन वहाँ कुछ नहीं करता, उसने अमेरिका को ये किराए पे दे दिया और अमेरिका ने वहाँ पे एक आर्मी बेस बना रखा है जिसका नाम है डिएगो गार्सिया। तो वहाँ से इंडियन ओशन में अमेरिका की नेवी और आर्मी ऑपरेट कर सकते हैं अगर कल को कोई भी युद्ध छिड़ जाता है, कोई कभी भी उन्हें ज़रूरत है वहाँ से आर्मी ऑपरेट करने की, तो डिएगो गार्सिया उनका मेन बेस रहेगा। किसका? यूएसए का। लेकिन वैसे ये टेरिटरी किसकी है, सॉवरेंटी किसकी है वहाँ पे? ब्रिटिश, यूके की। तो ये देखिए इंडियन ओशन है, इंडियन ओशन के बीचों बीच ये हैं कुछ आइलैंड ग्रुप्स, इन्हें कहते हैं चागोस आर्किपेलाजो, और ये है ब्रिटिश इंडियन ओशन टेरिटरी। इनमें से कौन सा वॉल्केनो लाइट हाउस ऑफ मेडिटेरेनियन कहलाता है? ऑप्शन है एटना, वेसुवियस, स्ट्रोम्बोली और ये वाला नाम जो मैं कभी भी प्रोनाउंस नहीं कर पाऊंगा। आंसर है हमारा स्ट्रोम्बोली। ये वाला जो है ना, ये आइसलैंड में था और ये 2010 में इरप्ट हो गया था, जिससे पूरे यूरोप की फ्लाइट्स रद्द कर दी गई थी, कई दिनों तक एरोप्लेन्स नहीं उड़ पाए थे, इतना बड़ा इसमें वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था। हमारा आंसर है यहाँ पे स्ट्रोम्बोली, क्योंकि ये समुद्र के बीचों बीच एक द्वीप पर स्थित है, आप देखिए, और इससे जब वॉल्केनो बर्स्ट होता है ना तो ऐसा दूर से नजर आता है, तो जहाज़ों को ऐसा लगता है कि ये लाइट हाउस है। तो ये रही इसकी लोकेशन टायरेनियन सी में स्ट्रोम्बोली की, ये है माउंट एटना, ये है वेसुवियस। तो ये इटली के कुछ फेमस वॉल्केनोज हैं जो एक्टिव हैं, ठीक है, इसमें अभी भी लगातार इरप्शन चलते रहते हैं इनमें।
आपको बताना है डायनामो क्या होता है, डायनामो क्या कन्वर्ट करता है। डायनामो मैकेनिकल को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है या इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल में, काइनेटिक को मैग्नेटिक एनर्जी में या ग्रेविटेशनल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। हमारा आंसर है मैकेनिकल टू इलेक्ट्रिकल। डायनामो होता क्या है? देखिए, डायनामो एक ऐसा डिवाइस है जो डायरेक्ट करंट बनाता है, किससे? इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का इस्तेमाल करते हुए। डायनामो एक प्रकार का इलेक्ट्रिक जनरेटर होता है। ये एक बेसिक सा डायग्राम है जो डायनामो की फंक्शन को, फंक्शनिंग को बताता है। एक मैकेनिकल कॉइल है, जब इसे घुमाया जाएगा, इसे घुमाया कैसे जाएगा? मैग्नेटिक फील्ड के कारण, तो ये घूम घूम के इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा, डायरेक्ट करंट। इसे ही कहते हैं हम डायनामो। और अगर इसे थोड़ा सा चेंज कर दिया जाए, अगर यहाँ पे ऑल्टरनेटिंग करंट बनाया जाए तो इसे कहेंगे ऑल्टरनेटर, या फिर आमतौर पे जिसे हम जनरेटर कहते हैं। तो ये इन्वेंशन बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी से हम मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर पाए हैं। तो अब जितने भी आप ये बड़े-बड़े डैम देखते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, वहाँ पे पानी नीचे गिरता है, तो वो जो टरबाइन घूमती है ना, वो यही है। अब मैग्नेटिज्म की जगह वहाँ पे पानी घुमा रहा है उस टरबाइन को, तो वही चीज़ घूम घूम के बिजली प्रोड्यूस कर रही है। तो फंडा यही है, बेसिक जो उसका वर्किंग प्रिंसिपल है वो यही है डायनामो का। तो डायनामो वैसे बनाता है डायरेक्ट करंट, ये याद रखना। और ऑल्टरनेटर जो होता है वो इसका दूसरा रूप है, वो ऑल्टरनेटिंग करंट एसी बनाता है। ओडोमीटर क्या होता है? ओडोमीटर एक डिवाइस है, इससे आप क्या नाप सकते हैं, क्या मेजर करते हैं? क्या ये स्मेल को मेजर करने के लिए होता है? अरे भाई स्मेल को कैसे मेजर करोगे? ओडर मेजर करी जा सकती है क्या? ये तो एक परसेप्शन है, आप किसी स्मेल को परसीव कर सकते हैं कि वो अच्छी है या बुरी है, आप उसको मेजर थोड़ा ना कर सकते हैं, तो ये तो बिल्कुल नहीं है। Distance travelled by weather balloon, आसमान में बड़े-बड़े गुब्बारे छोड़े जाते हैं वेदर मॉनिटरिंग के लिए, तो उनका डिस्टेंस ट्रेवल्ड भी ओडोमीटर से नहीं देखते हैं हम। ये है distance travelled by a road vehicle, यानी कोई भी चीज़ जो पहिए पे चल रही है, कार, ट्रक, बस, उसका डिस्टेंस नापने के लिए जो डिवाइस होता है कार में लगा होता है, उसे कहते हैं हम ओडोमीटर। ये सबमरीन की डेप्थ के लिए भी नहीं होता है। ये ओडोमीटर है जो आप गाड़ी के बीचों बीच देखते हैं ना, जिसमें किलोमीटर की रीडिंग आती है, ये होता है ओडोमीटर। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? बड़ा सिंपल सा सवाल है, अगर आपको पता है, अगर नहीं पता है तो याद कर लीजिएगा। टेलीविज़न का आविष्कार किया था जॉन लॉगी बेयर्ड ने, एडिसन ने नहीं किया था। मार्कोनी ने क्या इन्वेंट किया था? रेडियो। बेल लेबोरेटरीज ने भी नहीं किया था और टेस्ला ने भी नहीं किया। आंसर है जॉन लॉगी बेयर्ड। ये एक स्कॉटलैंड के व्यक्ति थे, इंग्लैंड के, और इन्होंने 1920 के दशक में टेलीविज़न का आविष्कार किया था। ये हैं जॉन लॉगी बेयर्ड अपने आविष्कार का डेमोन्स्ट्रेशन देते हुए। सल्तनत पीरियड, भारत के दिल्ली, दिल्ली सल्तनत का जो समय काल है, उनमें कुछ बिल्डिंग्स और मॉन्यूमेंट्स बने हैं। आपको अरेंज करना है उन्हें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, यानी जो पहले बना उसे पहले लिखिए। हमारे ऑप्शंस हैं अलाई मीनार, कुतुब मीनार, गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा और चौथा फिरोज शाह कोटला का शहर। तो देखिए, सबसे पहले तो कुतुब मीनार बनी थी क्योंकि ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवानी शुरू कर दी थी।
दूसरा आएगा इसके बाद अलाई मीनार, क्योंकि ये अलाउद्दीन खिलजी ने, खिलजी वंश स्लेव डायनेस्टी के बाद आया था, तो अलाई, अलाई मीनार उसके बाद आएगी, लेकिन ये बन नहीं पाई, ये अधूरी रह गई। फिर तीसरा ऑप्शन है हमारा, तीसरा आंसर हमारा रहेगा घियासुद्दीन तुगलक का मकबरा। तुगलक वंश आया था और तुगलक वंश में घियासुद्दीन तुगलक ने बनवाया अपना खुद का मकबरा। और फाइनली फिरोज शाह तुगलक ने बनाया एक नया शहर जिसे कहते हैं फिरोज शाह का कोटला या फिर सिर्फ कोटला। तो आंसर है हमारा यहाँ पे टू वन थ्री फोर। तो ये मॉन्यूमेंट्स की जो डेट है उन्हें ध्यान रखिएगा। मुगल काल से भी ऐसा सवाल आने की बहुत संभावना रहती है कि क्रोनोलॉजी क्रम में अरेंज कीजिए, कौन सा पहले बना कौन सा बाद में बना। अगला सवाल है फिर से सल्तनत पे, दिल्ली सल्तनत पे। ये दिल्ली सल्तनत के वंश हैं, आपको इन्हें अरेंज करना है किसने सबसे ज़्यादा समय तक राज किया, किसने कम समय तक। तो सबसे पहले आएगा यहाँ पे तुगलक वंश, क्योंकि इन्होंने 94 इयर्स तक रूल किया था। फिर आएगा स्लेव डायनेस्टी, गुलाम वंश, इनका राज था 84 इयर्स तक। फिर है लोधी डायनेस्टी, लोधी डायनेस्टी है 75 इयर्स और खिलजी केवल 30 साल। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए, वन वन फोर थ्री और फिर टू। इस चार्ट में, इस टेबल में मैंने बता दिया है कि कौन से साल से कौन से साल तक किस डायनेस्टी ने राज किया, तो इसे पॉज करके देख लीजिए, आपको ईयर्स लगभग सेम ही मिलेंगे। 84 स्लेव डायनेस्टी के हैं, जी हाँ 84 ईयर्स है स्लेव डायनेस्टी के। तो ये है दिल्ली सल्तनत की अलग-अलग वंश। किस टेम्परेचर पे पानी फ्रीज हो जाता है? सीधा सा आंसर है ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो देखिए यहाँ पे मैंने केल्विन स्केल दी है, ना कि सेंटीग्रेड। केल्विन भी एक टेम्परेचर मेजरमेंट की स्केल है जो एसआई यूनिट है टेम्परेचर की। सेंटी डिग्री सेंटीग्रेड एसआई यूनिट नहीं है, याद रखना केल्विन है। आपको ये बताना है कि केल्विन में पानी कितने टेम्परेचर पे फ्रीज होगा, 373, 0, 300 या 273। एक और बात याद रखना, केल्विन के साथ कभी भी डिग्री यूज़ नहीं होती, सिर्फ ऐसे लिखते हैं 373 केल्विन या 0 केल्विन। आंसर है हमारा यहाँ पे 273 केल्विन, यहाँ पे पानी फ्रीज हो जाता है। तो आपको ये याद रखना है कि 0 डिग्री, यहाँ पे देखिए डिग्री आएगा सब जगह, 0 डिग्री होगा 273 केल्विन के बराबर। फिर 37 डिग्री जो एक ह्यूमन बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर है वो है 310 के, और 100 डिग्री है 373 के। यानी ये बढ़ेगा तो दोनों की जो बेसिक यूनिट है वो तो एक एक से ही बढ़ रही है, लेकिन यहाँ पे 0 डिग्री 273 के के बराबर हो जाता है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि केल्विन एसआई बेस यूनिट है, जो एसआई बेस यूनिट होती हैं जैसे मास और डिस्टेंस, इनकी मीटर, ग्राम, इसी तरह से टेम्परेचर की केल्विन एक बेस यूनिट है, उसी से आगे दूसरी यूनिट्स डिराइव करी जा सकती हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन किससे किया जा सकता है? बिजली चमकने से, बैक्टीरिया से, आर्टिफिशियली या all of the above. Answer है all of the above. Nitrogen, nitrogen fixation क्या होता है? ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एटमॉस्फेयर में मौजूद नाइट्रोजन एन टू गैस उसे अर्थ के एटमॉस्फेयर में या फिर ज़मीन में कन्वर्ट किया जाता है अमोनिया में या फिर अदर नाइट्रेट्स, नाइट्राइट्स या नाइट्रेट्स में, ताकि वो पौधों के लिए, पेड़ पौधों के लिए अवेलेबल हो सके, जानवरों के लिए भी अवेलेबल हो सके। तो ये जो प्रोसेस है ये कई तरीके से होता है। पहले देखिए लाइटनिंग होती है, उसमें भी कन्वर्जन होता है, यहाँ पे बैक्टीरिया भी करते हैं इसे ज़मीन में, और उसके अलावा आर्टिफिशियल मेथड्स भी हैं। आर्टिफिशियल देखिए फैक्ट्रीज में भी किया जाता है, जैसे फर्टिलाइज़र बनते हैं, या फिर एमिशंस हैं, इंडस्ट्री से जो एमिशन निकल रहे हैं वो भी ऊपर वातावरण में जाकर रेन के साथ मिक्स होके, पानी के साथ मिक्स होके धरती पे वापस अमोनिया को पहुंचा देंगे। तो ये नाइट्रोजन फिक्सेशन का प्रोसेस है, हर तरह से होता है, आर्टिफिशियल, नेचुरल, लाइटनिंग, इन सभी तरीकों से। मैनहट्टन प्रोजेक्ट क्या था? 1940 के दशक में मैनहट्टन प्रोजेक्ट क्या था? वर्ल्ड वॉर सेकेंड चल रहा था उस वक्त, तो क्या ये हिटलर का प्लान है जिससे सभी जूस को यूरोप से हटा दिया जाए, या फिर ये अमेरिका का प्लान था यूएसएसआर अपने सहयोगी पे हमला करने का? तीसरा ऑप्शन है यूएसए का न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम, और चौथा ऑप्शन है जापान जो पर्ल हार्बर पे हमला किया था 1941 में, 7 दिसंबर 1941 को, उसका ये कोड नेम था मैनहट्टन प्रोजेक्ट। आंसर है यूएसए का न्यूक्लियर वेपन। दुनिया में पहली बार न्यूक्लियर हथियार किसने बनाए थे? अमेरिका ने। और अमेरिका ने जो वो न्यूक्लियर हथियार बनाने का पूरा प्रोसेस था, उस प्रोजेक्ट को नाम दिया उन्होंने मैनहट्टन प्रोजेक्ट। अमेरिका के अलग-अलग शहरों में लगभग 15 से 20 साइट पे इसका काम चला। एक जगह पे न्यूक्लियर बम डेवलप नहीं हुआ था, याद रखना। और किसी को नहीं पता था, जो लॉस एलामोस में काम कर रहा है उसे नहीं पता कि यहाँ ओक रिज में क्या चल रहा है, और हम सब मिलके क्या बनाना चाह रहे हैं ये भी किसी को नहीं पता था। ये यहाँ काम करने वाले, फैक्ट्री में काम करने वाले किसी को भी नहीं पता था कि एटॉमिक बम बनाया जा रहा है। तो इतना सीक्रेटली इसे डेवलप किया गया था, मैनहट्टन प्रोजेक्ट। अगला सवाल है क्वांटम थियरी से। रेडिएशन की क्वांटम थियरी किसने दी थी? नील्स बोर, प्लैंक, आइंस्टाइन या एस एन बोस? ये एस एन बोस या आइंस्टाइन ने नहीं दी थी, ये नील्स बोर ने भी नहीं दी थी, ये थियरी दी गई थी प्लैंक द्वारा, मैक्स प्लैंक द्वारा दी गई थी। ये सवाल SSC CGL 2013 में पूछा गया था। ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, अगर आपने पढ़ा है फिजिक्स में तो आपको पता होगा, वरना आपको नहीं पता होगा। Max Planck quantum theory of radiation. Match the following scientist with the laws. कौन से साइंटिस्ट ने कौन सा लॉ दिया है आपको बताना है। ये सभी बेसिक फिजिक्स और केमिस्ट्री के क्वेश्चंस हैं, आपने अगर पढ़ा है तो आपको मालूम होगा। पहला है हमारा नाम जॉन डाल्टन, तो जॉन डाल्टन ने दिया था लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। फिर लैवोइजियर ने क्या दिया था? लैवोइजियर ने दिया था law of conservation of mass. फिर है रिक्टर, रिक्टर ने दिया है लॉ ऑफ रेसिप्रोकल प्रोपोर्शंस, और गे लुसैक ने दिया था लॉ ऑफ गैशियस वॉल्यूम। तो हमारा यहाँ पे आंसर रहेगा 1 का डी, 2 का ए, 3 का बी और 4 का सी। अगला सवाल है मेलामाइन से रिलेटेड। मेलामाइन एक ऐसा मटेरियल है जिससे आजकल प्लेट्स, चम्मच, कटोरी ये सब बहुत बनाए जा रहे हैं, बहुत उपयोग में लिए जाते हैं। मेलामाइन की प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन है, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है मेलामाइन से रिलेटेड। क्या ये एक ऑर्गेनिक पॉलीमर होता है? तो ये स्टेटमेंट सही है। सारे प्लास्टिक एक ऑर्गेनिक पॉलीमर है, मेलामाइन भी एक प्रकार का प्लास्टिक है, तो ये स्टेटमेंट सभी प्लास्टिक्स के लिए सही है। दूसरा, ये नॉन रिएक्टिव है, बिल्कुल तभी हम इसे खाना पीने में इस्तेमाल कर रहे हैं, वरना तो बहुत जहरीला हो सकता था ये। सारे प्लास्टिक, ज़्यादातर सभी प्लास्टिक नॉन रिएक्टिव होते हैं, इसीलिए हम प्लास्टिक्स को इतना उपयोग में लेते हैं। तीसरा, ये अनब्रेकेबल है, जी हाँ बिल्कुल, ये तो इसका यूएसपी है, इसीलिए तो हम इसे इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि प्लेट गिर के टूटती नहीं है, तो ये अनब्रेकेबल है। और चौथा है थर्मोप्लास्टिक। अब ये थोड़ा सा टिपिकल है। थर्मोप्लास्टिक क्या होता है आपको मालूम होना चाहिए, यानी गर्म होने पर क्या ये चेंज हो जाएगा, प्लास्टिक हो जाएगा, इसका शेप बदल जाएगा। तो ये आंसर इसके बारे में फॉल्स है, ये थर्मोप्लास्टिक नहीं है, इट इज़ नॉट थर्मोप्लास्टिक. इसे आप गर्म करेंगे तो भी ये अपना आकार नहीं बदलेगा। मेलामाइन को आप माइक्रोवेव में भी रख सकते हैं, तो इसीलिए ये थर्मोप्लास्टिक नहीं है। जो दूसरे प्लास्टिक्स होते हैं ना, जो एक आमतौर पे एक थैली जो दुकान से आपको मिलती है, जो कैरी बैग होता है, पॉली बैग जिसे आप कहते हैं, वो थर्मोप्लास्टिक होता है। आप उसे गर्म कीजिए, वो एक सेकंड में अपना रूप बदल लेगी, वो होता है थर्मोप्लास्टिक। ये थर्मोसेट, ये अलग तरह के प्लास्टिक्स हैं, इन्हें कहते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक्स। अगर एक बार इन्हें जो रूप दे दिया गया वो वापस अब चेंज नहीं होगा। Once moulded they can not be deformed by heat. इसीलिए जो स्विचेस हैं उनमें इस्तेमाल किए जाते हैं थर्मोसेटिंग वाले प्लास्टिक। तो बेकेलाइट एक थर्मोसेट प्लास्टिक है, तो अगर वहाँ पे कभी इलेक्ट्रिसिटी जो करंट का डिस्चार्ज हो गया, टेम्परेचर बहुत बढ़ गया, तो वो जल के उसमें आग लगने की संभावना कम रहती है। वैसे ही मेलामाइन है, तो मेलामाइन की टाइल्स बनती हैं, बर्तन बनते हैं, ये इसीलिए बनते हैं क्योंकि ये थर्मोसेट हैं। इन्हें, इन पे गर्मी से नॉर्मल टेम्परेचर्स जो हैं 100 डिग्री, 50-100 डिग्री तक इन पे कोई चेंज नहीं होने वाला इनमें। अब आप 1000 2000 डिग्री टेम्परेचर बढ़ा दोगे तो, तो, तो कुछ ना कुछ चेंज होगा, लेकिन जो normal day to day use के टेम्परेचर्स हैं वहाँ पे उनमें कोई असर नहीं होता है। ये होते हैं थर्मोसेटिंग वाले प्लास्टिक्स, और अन्य प्रकार के प्लास्टिक हैं थर्मोप्लास्टिक। आखिरी सवाल, food cans are coated with tin but not with zinc. तो आमतौर पर ये जो ऐसे फूड के कैंस आते हैं ना जिसमें चीज़ आती है या फिर रसगुल्ले आते हैं, ये सारे टिन से बने होते हैं, ना कि जिंक से। ऐसा क्यों है? क्या जिंक ज़्यादा महंगा है? जी नहीं, जिंक सस्ता होता है टिन से। क्या जिंक का मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है? ये भी गलत स्टेटमेंट है। जिंक इज़ मोर रिएक्टिव, जी हाँ जिंक रिएक्टिव होता है, वो खाने पीने की वस्तुओं में मिल सकता है, ज़्यादा रिएक्टिव होता है। टिन इतना रिएक्टिव नहीं है, tin is not more reactive than zinc, इसीलिए हम टिन का इस्तेमाल करते हैं। ओके, तो टिंक और जिंक की अगर तुलनात्मक रूप से चर्चा करी जाए खाने के डब्बों को बनाने के लिए, तो ये वाला कारण है, जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है, इसीलिए हम टिन का इस्तेमाल करते हैं, ना कि जिंक का। इसी के साथ ये लेक्चर खत्म होता है। आई होप आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे। अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में दीजिए। Have a nice day, good luck.